नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल जोब न्यूज नाओ में आज मैं आपको जी में एक्जाम 2019 का जो है वो एंटरेंस एक्जाम होने वाड़ा है उसके बारे मैं बताना चाहूंगी कि उसमें हमें क्या क्या चीज़ें है जो लेके जानी है जो क्या है जो नहीं लेके जाना है ठीक है लेकिन उससे पहले आप हमारे चैनल जोब न्यूज नाओ को सबस्क्राइब जरूर कर लीजे और बेल आइकोन को प्रेस जरूर कर लीजेगा ताकि आपको हमारे चैनल की ले 2019 जो अभी हमारा 7 अप्रेल 2019 से 10 अप्रेल 2019 तक होना है तो उसके लिए हमें जो एड्मिट कार्ड हैं वो एक तारिक से डाउलोड होने लगे थे तो हमें क्या करना है हमारे गूप लैप्टोप या कंप्यूटर पर जाके हमें टाइप करना है जी मेंस 2019 हम उस पर एंटर करेंगे तो हमारी यह वाले जो जी में एक्जाम की जो ओफिशिल वेबसाइट है यह कुल जाएगी अगर आपने अड्मिट कार्ड डाउनलोड नहीं किया है तो आप यहां से डाउनलोड कर सकते हैं अगर आपके उसमें एड्मिट कार्ड में इमेज नहीं आ रही है तो आप यहां पर इमेज भी करेक्शन कर सकते हैं तो आज जो है वो एड्वाइजरी हम देखेंगे उसमें हमें क्या दिया गया है इम्पोर्टेंट एड्वाइजरी फूर दे कंडिडेट्स ओफ जी में अप्रेल दोजार निस रिजिस्ट्रेशन डेट, सिफ्ट, कोर्स, एंड वेन्यों अफ टेस्ट सेंटर एज इंडिकेटेटेड ओन यूर एड्मिट कार्ट डाउनलोड जो है वो आपने कर लिया होगा ठीक है जो तो नो कंडिडेट शुड़ अड़ाप्ट अनी अनफेर मींस और अनफेर एड्मिट कार्ड डाउनलोड किजिए अगर उसमें क्या है रिपोर्टिंग टाइन, गेट क्लोजिंग टाइम, डेट ओफ एड्मिनेशन, सिफ और टाइमिंग ऑफ टेस्ट, वेन्यों आफ टेस् अच्छे से ध्यान कर लीजेगा, रिपोर्टिंग टाइम से पहले पोचना है, if you report beyond the gate closing time of center, you not be allowed, अगर gate closing के बाद आप पोचे तो आपको allowed नहीं किया जाएगा, you should carry with you only following item, admit card, जो है वो colored print out होना चाहिए, एफ फोर साइज पेपर में, one passport size photograph, जो आपने application form में upload किया था, same होना चाहिए, to be pasted on the attendance seat at the center, जो center पे attendance seat है, उसमें paste करना है, valid photo ID proof, original में, pen card, जो अधार card, वोटर ID card, passport, ये जो हिन में है, वो, please note that ID cards, college के, school के, इन्वेस्टी के, coaching center के, नहीं चलेंगे, और examination center में, आपको allowed नहीं किया जाएगा, अगर आप, बिना ID proof के जाएगे तो, और PWD certificate, अगर आपके पास नहीं हुआ, तो आपको entry नहीं दी जाएगी, candidates are not allowed to carry instruments, pen और आपको रफ जो paper है, वो अंदर ही, आपको provide किया जाएगा, candidates must write their name and roll number, top of the seat and must return the seat, admit card to the invigilator, फिर उसके बाद ही, आपको जो examination center है, उससे exit करना है, ठीक है, धन्यवाद दोस्तों, अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आई हो, तो हमारे वीडियो को like जरूर कीजेगा, और channel को subscribe कर लीजेगा, धन्यवाद,